करो या मरो के मैच में पूरी तरह बदली नजर आएगी आरसीबी की playing 11। आईपीएल 2024 अब अपने अंतिम पड़ाव में पहुंच गया है। दो दिन बाद लीग स्टेज के सभी मुकाबले समाप्त हो जाएंगे और फिर प्लेऑफ की शुरुआत होगी। अब तक कोलकाता, राजस्थान और हैदराबाद ने प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई किया है और 18 मई को चौथी टीम डिसाइड होगी। फैंस से लेकर क्रिकेट दिग्गज तक 18 मई के मैच का इंतजार कर रहे हैं। दरअसल 18 मई को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच भिड़ंत होनी है। इस मैच की विजेता टीम प्लेऑफ में पहुंचेगी। हालांकि आरसीबी को प्लेऑफ में पहुंचने के लिए सिर्फ जीत नहीं बल्कि बड़े अंतर की जीत की जरूरत होगी। बेंगलुरु को अगर प्लेऑफ में पहुंचना है तो उसे चेन्नई को कम से कम 11 रन या 18 ओवर में हराना होगा। जानिए इस करो या मरो वाले मैच में आरसीबी की playing 11 कैसी हो सकती है। इस अहम मुकाबले से पहले रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को बड़ा झटका लगा है। दरअसल इंग्लैंड के खिलाड़ी आईपीएल छोड़कर वापस अपने देश लौट गए हैं। ऐसे में चेन्नई के खिलाफ करो या मरो के मैच में आरसीबी को Will Jacks की कमी खलेगी। हालांकि सबसे बड़ा सवाल यह है कि अब Will Jacks की जगह कौन लेगा। आपको बता दें, Will Jacks की जगह ग्लेन मैक्सवेल की वापसी हो सकती है। चेन्नई के खिलाफ फाफ डु प्लेसिस और विराट कोहली की पारी की शुरुआत करते दिखेंगे। इसके बाद तीन नंबर पर ग्लेन मैक्सवेल बैटिंग कर सकते हैं। वहीं चार नंबर पर रजत पाटीदार और पांच नंबर पर कैमरून ग्रीन का खेलना तय है। इसके बाद अनुज रावत या महिपाल लोमरोर में से कोई एक खेल सकता है। वहीं फिर दिनेश कार्तिक दिखेंगे। गेंदबाजी की बात करें तो कर्ण शर्मा और स्वप्निल सिंह स्पिन विभाग संभालते दिखेंगे। इनका साथ देने के लिए मैक्सवेल भी रहेंगे। वहीं तेज गेंदबाजी विभाग में यश दयाल और मोहम्मद सिराज के साथ लॉकी फर्ग्यूसन को मौका दिया जा सकता है।